हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, आज हम टेंथ क्लास का twelfth chapter AREA RELATED TO CIRCLE शुरू करने जा रहे हैं। वृत्त संबंधी, वृत्त संबंधित क्षेत्रफल, यानी वृत्त से संबंधित जितने भी क्षेत्रफल के हिसाब किताब बनेंगे वो सारे हम यहाँ पे देखेंगे। ठीक है भाई, चलो अब एक बात तो आप सभी जानते हैं क्या, कि भाई ये हमारा हो गया सर्कल, ये हमारा क्या हो गया भाई बच्चों, सर्कल। ठीक, ये हो गया सेंटर। ठीक, सेंटर से सरकमफ्रेंस तक को बोलते हैं रेडियस। एक सरकमफ्रेंस से दूसरे सरकमफ्रेंस तक सेंटर से होते हुए उसे बोलते हैं डायामीटर। उसे क्या बोलते हैं, डायामीटर। ठीक है, ठीक, इसे बोलेंगे रेडियस। रेडियस को हिंदी में बोलते हैं त्रिज्या, डायामीटर को बोलते हैं व्यास। और रिलेशन होता है क्या इनके बीच में कि जो डायामीटर होता है वो रेडियस का डबल होता है, जबकि रेडियस जो होता है बच्चों वो डायामीटर का क्या होता है, हाफ होता है। त्रिज्या व्यास की आधी होती है, जबकि व्यास त्रिज्या का दुगना होता है। ठीक है, अब इसके दो जो बेसिक फॉर्मूले जो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं वो देखो। Area of circle, area of circle कितना होता है बच्चों, एरिया ऑफ सर्कल ये होता है पाई आर स्क्वायर. ठीक है, वृत्त का क्षेत्रफल, तो वृत्त का क्षेत्रफल ये है। ठीक है, हाँ जी, तो देखो, तो वृत्त का क्षेत्रफल area of circle pi R square. अब क्या आता है भाई, अगला आता है सरकमफ्रेंस, सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल। ठीक है, ये होता है टू पाई आर, वृत्त की परिधि, वृत्त की परिधि, वृत्त की परिधि टू पाई आर. तो ये दो बेसिक फॉर्मूले हैं जो आपको करने हैं। ठीक है भाई, फटाफट इसको वीडियो पॉज करो और नोट करो, इसे करो, इसे नोट।
हो गया, चलो देखो ये नोट हो गया। अब मैं 12.1 के कुछ क्वेश्चन ले रहा हूं, कवर कर रहा हूं, वो देख लो, ठीक है। Question number first, question number first देखो क्या कह रहा है आपसे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में आपसे कहा गया है कि भाई एक सर्कल है जिसका रेडियस 19 सेंटीमीटर है, एक और सर्कल है जिसका रेडियस 9 सेंटीमीटर है, ठीक है। कह रहा है इन दोनों के, इन दोनों सर्कल को अगर आपस में मिला दें, इन दोनों सर्कल को आपस में ऐड कर दें रेडियस सहित, रेडियस के साथ, तो एक बड़ा सा सर्कल क्रिएट होता है। तो बताइए इस बड़े वाले सर्कल की रेडियस क्या होगी अगर इन दोनों का सरकमफ्रेंस इसके सरकमफ्रेंस के बराबर है। क्वेश्चन समझेगा, इन दोनों का सरकमफ्रेंस सम करेंगे तो इसके सरकमफ्रेंस के बराबर है। इसका रेडियस 19 है, इसका रेडियस 9 है, तो बताइए इसका रेडियस क्या होगा, ठीक है। तो बस radius of first circle, first circle कितना है 19 सेंटीमीटर, जिसको हम आर वन बोलेंगे। पहले वृत्त की त्रिज्या R one, radius of second circle R two nine centimetre, दूसरे वृत्त की त्रिज्या, ठीक है। And let the radius of largest circle तो आर सेंटीमीटर, माना सबसे बड़े वृत्त की त्रिज्या आर, ठीक है। नाउ अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या बोला अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कि भाई circumference of first circle plus circumference of second circle is equal to circumference of largest circle, ठीक है, ये बोला गया है। मतलब पहले वृत्त की परिधि प्लस में दूसरे वृत्त की परिधि बराबर सबसे बड़े वृत्त की परिधि, ठीक है, सबसे बड़े वृत्त की परिधि, ठीक है। अब देखो सबसे बड़े वृत्त की परिधि टू पाई आर वन, दूसरे की टू पाई are to, ठीक है, क्योंकि भाई इस वाले का टू पाई आर वन, इस वाले का टू पाई are to और इस वाले का टू पाई बड़ा आर, ठीक है जी। टू पाई कॉमन ले लो, अंदर क्या बचेगा, R one plus R two बराबर टू पाई बड़ा आर, टू पाई से two pi cancel, R one की वैल्यू नाइनटीन, are to की वैल्यू नाइन बड़ा आर। तो जी बताइए बड़ा वाला रेडियस कितना आया, ninety, nineteen plus nine, twenty eight centimetre. तो यानी बड़े सर्कल की जो रेडियस आएगी वो कितनी आएगी, ट्वेंटी एट सेंटीमीटर। कितनी आएगी, ट्वेंटी एट सेंटीमीटर, ठीक है। नोट करो इसे, ठीक है, वीडियो पॉज करके इसे नोट कर लो। हाँ भाई, अब देखो question number second, question number second, ठीक है, फर्स्ट तो हो गया, अब सेकंड देखेंगे भाई। सेकंड सर्कल, अब सेकंड में क्या कह रहा है क्वेश्चन में, सेकंड क्वेश्चन भी सेम यही है, बस सरकमफ्रेंस को बदल के एरिया कर देगा। कैसे करेगा देखो, अब की बार जो है बड़ा सर्कल लिया है एट सेंटीमीटर रेडियस वाला, छोटा सर्कल लिया है छह सेंटीमीटर रेडियस वाला। अब कह रहा है कि भाई इस वाले सर्कल का रेडियस है एट सेंटीमीटर और इस वाले सर्कल का रेडियस है सिक्स सेंटीमीटर, इसका एरिया प्लस इसका एरिया, दोनों के एरिया को मिलाएँ तो इस एरिया के बराबर होता है, इस बड़े वाले सर्कल के एरिया के बराबर, जिसका रेडियस क्या माना आर। तो पहले सर्कल की रेडियस क्या मानोगे आठ, दूसरे की क्या मानोगे छह, और तीसरे की क्या भाई आर। अब क्या भाई सरकमफ्रेंस हट जाएगा, अब यहाँ सरकमफ्रेंस की जगह क्या आ जाएगा बच्चों, एरिया आ जाएगा। एरिया ऑफ फर्स्ट सर्कल, पहले वृत्त का, पहले वृत्त का क्षेत्रफल। फिर यहाँ से भी सरकमफ्रेंस हट जाएगा, एरिया लग जाएगा, ठीक है, परिधि हटके क्या लग जाएगा, क्षेत्रफल। फिर यहाँ से भी सरकमफ्रेंस हटेगा, एरिया लग जाएगा, परिधि हटेगा, क्षेत्रफल लग जाएगा, ठीक है। और अब ये पूरा हट गया यहाँ से, हाँ भाई, तो भाई पहले वाले का एरिया क्या होगा, पाई आर वन का स्क्वायर, दूसरे का क्या होगा, पाई आर टू का स्क्वायर, बड़े वाले का क्या होगा, पाई बड़े आर का स्क्वायर। पाई कॉमन ले लोगे, आर वन का स्क्वायर आर टू का स्क्वायर बराबर पाई बड़े आर का स्क्वायर। पाई से pi cancel, R one, R one कितना आठ, आठ का square, R two, R two कितना छह, छह का स्क्वायर, और ये आर स्क्वायर। तो भाई आर का, भाई आठ का स्क्वायर कितना होगा सिक्सटी फोर, और छह का छत्तीस, बड़े आर का स्क्वायर। तो बड़े आर का स्क्वायर चौसठ और छत्तीस कितने होते बच्चों, हंड्रेड। आर स्क्वायर यहाँ पे गया हंड्रेड, बाहर आएगा टेन सेंटीमीटर। अब ये मत कहना प्लस माइनस, प्लस तो ले सकते हैं माइनस नहीं ले सकते, क्योंकि रेडियस कभी माइनस में नहीं होता। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन भी कवर कर लो, जल्दी नोट करो इसे। चलो भाई ये दो क्वेश्चन हो गए, ठीक है। इसके बाद सीधा 12.2 शुरू करनी है, तो वो मैं अभी इसके नेक्स्ट वाली वीडियो में 12.2 शुरू करवाऊँगा, ठीक है। तो ये कर लो कवर, और उसके बाद 12.2 करेंगे।